नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं Ankit Awasthi. एक महत्वपूर्ण खबर आप सबको सुनानी है और वो ये है कि AUKUS बनाएंगे hypersonic missile. AUKUS है क्या भाई? ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस। अगर आप पुराने विद्यार्थी हैं तो इस बात को समझ जाएंगे कि ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस इन तीनों का गठबंधन AUKUS के नाम से जाना जा रहा है। लेकिन नए विद्यार्थी हैं तो ये ना समझिएगा कि हमने इसका न्यूमोनिक्स बना लिया है कि जब अपने हिसाब से आपने लिख दिया, तीनों देश के नाम काहे नहीं लिख लिए। मुद्दा यह है जनाब कि ये कोई मतलब ताज़ा बात नहीं है, अभी से आज से पाँच छः महीने पहले से न्यूज़ आना शुरू हो गई थी। फिलहाल hypersonic missile आपका मेजर मुद्दा होना चाहिए समझने के लिए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये अल्टीमेटली क्या है, कहानी क्यों हो रहा है, ये सब तमाम बातें आज के सेशन में हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। यूके, यूएस और ऑस्ट्रेलिया ने हाल ही में कोलैबोरेशन किया है कि वो मिलकर के hypersonic वेपन सिस्टम बनाएंगे। अच्छा, पुराने विद्यार्थी हैं तब तो आपको ये वाली बात पता होगी, नहीं पता है तो जान लीजिए कि आज से छः महीने पहले मैंने आपको एक इशू कराया था जिसमें मैंने आपको बताया था न्यूक्लियर सबमरीन बनाने के लिए तीनों देश ये वाले साथ में आए थे। कौन? अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूके। इसी को AUKUS गठबंधन नाम दिया गया था। ये जो AUKUS गठबंधन है ये वर्तमान में सुर्खी में फिर से आ रहा है। इस बार न्यूक्लियर सबमरीन नहीं अपितु न्यूक्लियर कैपेबल hypersonic missile बनाने के लिए। अब आप पूछेंगे साहब ये hypersonic missile क्या होती है? वो मिसाइल जो कि आवाज़ की गति से कम से कम पाँच गुना अधिक तेजी से चलती हो। फिर आप सवाल पूछेंगे कि साहब ये बात इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? साहब महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि अमेरिका अभी तक अपने पास hypersonic missile नहीं बना पाया है। हालांकि आप इस बात को सुनकर चौंकेंगे जरूर, आपको लगेगा कि यार ये कैसे पॉसिबल है, सर के शायद नॉलेज कंफर्म नहीं है, अमेरिका जैसा देश hypersonic ना बना पाए। असल में क्या है साथियों कि इस समय दुनिया के सबसे बड़े देशों में शामिल चीन और रशिया ये अपना hypersonic missile 2019 में ही बना के बैठ गए थे। लेकिन अमेरिका इस कारण से पीछे, जैसा होता है ना, अगर आप क्लास के टॉपर रहे हैं तो आपको हमेशा होता है कि टॉप करूं तो मैं ही करूं और कोई और दूसरा टॉप कर जाए तो फिर तो भाई बेइज्जती हो जाएगी। सेम इसी प्रकार से कुछ यहाँ पर हो रहा है। और हो क्या रहा है कि साहब यहाँ पर अमेरिका जो है ना, उसने अपनी hypersonic missile का परीक्षण तो किया, मार्च के दौरान किया। उस समय यूक्रेन और रशिया का क्राइसिस चल रहा था, तो बेचारा ये बता नहीं पाया शर्मा के। इसने सोचा कि चलो अब एक और स्टेप आगे का बढ़ा के करते हैं कि तुम लोग अपने अपने पास लेके बैठे हो, हम तीनों लोग मिलकर के बनाएंगे, यानी कि तीनों लोगों के लिए बना देंगे हम। तो इस प्रकार से इन तीनों ने मिलकर के एक कोलैबोरेशन साइन कर लिया है hypersonic वेपन बनाने के लिए। ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस का ये गठबंधन AUKUS के नाम से जाना गया था क्योंकि इसमें nuclear powered submarine technology, submarine वो जो पानी के नीचे चलने वाला जहाज होता है ना, जो पानी के भीतर चलता है, फिल्मों में कई बार दिखाया गया है, उसको सबमरीन कहा जाता है। ठीक है, तो AUKUS अब जो है ये एक गठबंधन है देशों का। अब ये उस सबमरीन के अलावा hyperdonic missile बनाने की बात कर रहा है जिसकी गति 5 गुना तेज होगी आवाज़ की गति से। और सबसे खास बात ये होती है कि ये दुनिया में कहीं भी किसी भी जगह हिट कर सकता है। अब आप सवाल पूछेंगे, सर कहीं भी हिट करने के लिए तो कोई सी भी मिसाइल हो सकती है, ये ऐसी खासियत इसमें क्या होगी? इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये इतनी तेज़ होती है कि जो दूसरे दुश्मन के पास में या जिसके ऊपर चलाया जा रहा है उसके पास में जो इंटरसेप्टर मिसाइल सिस्टम रखा हुआ है, जैसे इंडिया के पास में एस फोर हंड्रेड है, अमेरिका का अपना थाड है, ये सारे इंटरसेप्टर इसको पकड़ नहीं पाते। hyperdonic missile की सबसे खास बात यह है कि इतनी तेज गति से आती है, आप सोचिए कि ये पूरी दुनिया में यानी पूरी अर्थ पर किसी भी कॉर्नर में घंटे भर के अंदर अटैक कर सकती है। मान लो इंडिया से आपने चलाया तो इंडिया से 15,000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर ये उड़ेगी तो आप सोच के देखो कि दुनिया के किसी भी कोने में घंटे भर में आप अटैक कर सकते हो, यानी इतनी क्विक एक्शन होती है। अब ऐसी स्थिति में इसकी दीवानगी लोगों के अंदर ज़्यादा है और अमेरिका के अंदर ये नाकामयाबी उसकी जो है वो उजागर होने से बचाने के लिए उन्होंने मार्च में इसका परीक्षण कर तो लिया लेकिन दुनिया को बताया नहीं। इधर दूसरी तरफ रशिया है, इसने तो बाकायदा इस बात का गाजे बाजे के साथ अनाउंसमेंट किया कि भाई मैंने तो अपनी hypersonic बना भी ली और दुनिया के सामने युद्ध में चला के भी दिखा दी। कहाँ चला के दिखा दी, आपको मैं याद दिलाऊं, आपको याद होगा हमने क्लास में पढ़ाया भी है, आप देख लीजिए ये क्लास का ही स्क्रीनशॉट है। 2 वीक पहले मैंने आपको बताया था कि रूस ने छोड़ा ब्रह्मास्त्र, यूक्रेन के ऊपर हमले करने के लिए रूस ने अपना hyperdonic missile छोड़ा था। ये मैंने आपको क्लास में पढ़ाया हुआ है, स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं। और इसका नाम किंजल मिसाइल सिस्टम था, मैंने आपको यूज़ किया था, बताया भी था। और मैंने कहा था कि आवाज़ से 5 गुना तेजी से यूक्रेन के ऊपर रशिया ने अपना hyperdonic missile दागा है। यानी कि अब एक प्रकार से ये समझिए कि रशिया की hyperdonic missile तो अब कॉम्बैट में यानी युद्ध में भी टेस्ट हो चुकी है, वहीं अमेरिका का मिसाइल सिस्टम अभी तक टेस्ट भी नहीं हुआ है प्रॉपर तरीके से। हालांकि अमेरिकन्स कह रहे हैं कि हमने उसको 2 बार टेस्ट कर लिया है अपने वाले को। अमेरिकन्स ने हाल ही में अपनी जानकारी 5 अप्रैल को साझा करी और कहा कि यूएस ने hyperdonic missile को मिड मार्च के अंदर टेस्ट कर लिया था, लेकिन अब हम बता नहीं पाए, कारण हम है ये इसलिए बताते तो पता चलता कि आप लोग इसको सीरियसली ना लेते हैं ना। किसने बनाया ये? तो अमेरिका की एक कंपनी है लॉकहेड मार्टिन, उसने इसको बनवाने में, निर्माण में सहायता दी है। Defence advance research project and agency DARPA, US air force और इन्होंने लॉकहेड मार्टिन के साथ मिलकर के इसका निर्माण करवाया है। कुछ इस प्रकार के वीडियो फुटेज देखने में आ रहे हैं, अब पता नहीं कौन सी मिसाइल के हैं, हम तो hyperdonic ही मान लेते हैं। hyperdonic को लेकर के सुनने में यह आया कि अमेरिका ने एयरक्राफ्ट से लॉन्च होने वाली hyperdonic missile का हाल ही में टेस्ट किया है। अब सबसे बड़ा बवाल यह है कि सर एक बात बताइए, hyperdonic की गति इतनी तेज होती है, चीन के पास कहाँ से आ गई है? चीन भाई टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा है और चीन ने तो इतना हद कर दिया कि उसने, मैंने पढ़ाया भी है लास्ट अगस्त में, आप अगर चाहें, चीन ने तो इतना शानदार मिसाइल का परीक्षण किया कि वो किसी के पकड़ में रडार में भी नहीं आई। जैसे होता है ना कि रडार का मतलब होता है कि रडार को तो पता चल ही जाता है कि हाँ भाई कोई ऑब्जेक्ट आया था, वो बात दूसरी है कि डिफेंस सिस्टम उसको नहीं मार पा रहा है, लेकिन रडार में भी ना आए तो ये इस प्रकार से घूमती फिरती मिसाइल बनाया था जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई थी। अब आप पूछेंगे सर hypersonic के अंदर ऐसी विशेषता आती कैसे है, क्योंकि इसकी जो सबसे बड़ा शब्द यूज़ किया जाता है ना, जैसे बैंकों में एसबीआई और H D H D F C के लिए कहते हैं कि टू बिग टू फेल, है ना, too big to fail T B T F status देते हैं अपन बैंकों को, जैसे एच डी एफ सी है, एस बी आई है। ऐसे ही hypersonic missile के बारे में कहते हैं too fast to intercept, too fast to intercept, T F T I, मतलब ये है कि ये इतनी फास्ट होती है कि इसको इंटरसेप्ट नहीं कर पाते। हालांकि रशिया का कहना है कि हमारी मिसाइल को, यानी कि वो खुद की मिसाइल को तो इंटरसेप्ट भी कर सकता है, उसके पास में ये तकनीक है कि वो उसको पकड़ भी सकता है, मार भी सकता है। हालांकि देखिए कौन किसकी बात सही है ये तो पता नहीं। मज़ेदार किरदार जो है ना इस पूरी कहानी के अंदर वो है नॉर्थ कोरिया। किम जोंग उन भी दावा कर चुके हैं कि उनके पास भी hypersonic missile सिस्टम है। हालांकि आपको याद होगा कुछ दिन पहले नॉर्थ कोरिया ने अपने साथ में एक मिसाइल टेस्ट किया था। उस मिसाइल टेस्ट को लेकर के तो अब सुनने में आ रहा है कि बॉलीवुड से फुल में शूट करवाया था उन्होंने उसका, है ना। तो ये भाई कुछ भी कर सकता है। तो नॉर्थ कोरिया ने भी दावा किया है कि उसके पास भी hypersonic है। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जिस मिसाइल को अमेरिका नहीं बना पाया है वो इनके पास में है। तो चाइना ने hypersonic missile परीक्षण करने के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, इन्होंने परीक्षण किया। इसके साथ साथ नॉर्थ कोरिया का भी दावा चल रहा है। अब आप पूछेंगे hypersonic की स्पीड पाँच मैक होती है, और कौन कौन सी मिसाइल होती है? एक होती है सुपरसोनिक, एक होती है सबसोनिक। मैक एक से अगर कम की स्पीड है तो सबसोनिक, एक से लेके पाँच की स्पीड है तो सुपरसोनिक, और पाँच से ऊपर की गति है तो hypersonic स्पीड की गति कहलाती है। पाँच मैक जो है वो आवाज़ की गति से पाँच गुना होने को कहा जाता है, ठीक है। हालांकि सब देशों ने अपनी अपनी मिसाइलों के नाम अलग अलग रखे हुए हैं, जैसे जिरकॉन मिसाइल है, डीएफ है, लॉन्ग मार्च चाइना के पास में है, है ना, ये रशिया के पास में जिरकॉन है। ऐसे ही एरे करके जो मिसाइल है ये किसके पास में है? ये अमेरिका के पास में है। अमेरिका के पास में जो मिसाइल सिस्टम है इसका नाम रखा हुआ है A G M one eighty three array. इसके साथ साथ इसकी स्पीड का दावा है कि ये बीस मैक की गति से चलती है। फिर वही वाली बात, ये अब तक hypersonic का परीक्षण कर नहीं पाए हैं, बातें बड़ी बड़ी बना रहे हैं कि हमारे पास बीस मैक है। रूस कहता है कि हमारे पास आठ मैक है, चीन कहता है कि हमारे पास पाँच मैक है। भारत, जापान, फ्रांस, जर्मनी भी इस मिसाइल परीक्षण को करने में लगातार प्रयास कर रहे हैं। तो उम्मीद है आपको यह अपडेटेड जानकारी समझ में आई होगी। अगर ये जानकारी समझ में आई हो तो इसे जरूर लाइक करें, सभी साथियों से शेयर करें। Unacademy पर हमारे साथ जुड़ने के लिए मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज़ करें। Ankit Awasthi sir पर आपको क्लास का कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में रेगुलर आरएनए की फाइल्स प्राप्त हो रही हैं।
Unacademy पर जुड़कर पढ़ने के लिए यदि आप प्रीलिम्स और सी सेट की टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही नॉमिनल दामों पर। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस भी हमारे पास अवेलेबल हैं, आप इसके अंदर वन टू वन मेंटरिंग प्राप्त कर सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन 67,000 रुपीज़ में आपको उपलब्ध हो रहा है, जिसके अंदर आप इंटरेस्ट मतलब फ्री ईएमआई ऑप्शन भी एक्सेस कर सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में आपको प्रिंटेड कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स, प्रॉपर तरीके का क्वेश्चन बैंक, पर्सनल मेंटरशिप आदि सुविधाएं भी दी जा रही हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।